Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 17th of July 2021. तो गाइज आज है तारीख 17 जुलाई 2021 और है सैटरडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोग को ये वाला चैनल मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो, अगर आप लोगों को इस तरीके से यह चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली यह चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। Now join करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, Daily Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है सेंट लूसिया को, कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर है, अच्छे से मैप में देखना, फिर आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। तो चलो शुरुआत करते हैं। यह है आज का सबसे पहला आर्टिकल जिसमें कोविड को लेकर चर्चा हो रही है। हमारे प्राइम मिनिस्टर ने बोला है कि देखो जो महाराष्ट्र है और केरला है, यहाँ पर जो केसेस है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़े हैं और ये एक चिंता वाली बात है। अब ये सारी बातें करी गई हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर के द्वारा जब उन्होंने एक मीटिंग एक तरीके से इंटरेक्शन किया था बहुत सारे स्टेट्स के चीफ मिनिस्टर के साथ। यहाँ पे बोला यह जा रहा है कौन कौन से स्टेट्स के चीफ मिनिस्टर थे, वो था तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, ओडिशा, महाराष्ट्र और केरला। तो यहाँ पर इन सभी के चीफ मिनिस्टर के साथ ये इंटरेक्शन हुआ है और इसको देखते हुए यहाँ पर ये बोला है कि हम लोगों को आज के टाइम पर ज़रूरत है कि अपनी एक स्ट्रैटेजी बनाकर रखना, और स्ट्रैटेजी कौन सी है वो आप ध्यान रख सकते हो, टी फोर की स्ट्रैटेजी है। टी फोर मतलब यहाँ पे आप देख सकते हो वो है टेस्ट, ट्रैक, ट्रीट और टीका यानी वैक्सीनेशन। तो इन चार चीज़ों को इंप्लीमेंट करना पड़ेगा और यहाँ पर खासकर आपको स्पेशल फोकस देना पड़ेगा जो माइक्रो कंटेनमेंट जोन्स है जहाँ पर कोविड ज़्यादातर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। और इन चीज़ों के ऊपर फोकस करते हुए इन चार चीज़ों को इंप्लीमेंट करना है। उसके बाद हम लोग ये केसेस को थोड़ा सा कम कर पाएंगे क्योंकि कंडीशन ऐसी हो रही है जैसा कि जनवरी और फेब के टाइम पर आसपास देखने को मिल रहा था। सेकेंड वेव से जो पहले का समय था उस समय भी काफ़ी ज़्यादा केसेस देखने को मिल रहे थे, तो उस कुछ टाइप की ऐसी सिचुएशन यहाँ पर देखने को मिल रही है। ओके, ये कुछ यहाँ पे आर्टिकल है, एग्जाम के लिए यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट देखने को नहीं मिलेगा, बस ऐसी जनरल सी न्यूज़ है जो कि आप लोग यहाँ पर ध्यान रख सकते हो। न्यूज़ पढ़ के इसको हटा दो। नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ आते हैं। यहाँ पे चर्चा हो रही है यूपी जो है आप कह सकते हो कि जो कांवड़ यात्रा है उसको प्रोसीड नहीं करेगा इस पैंडमिक के टाइम पर। अब ये स्टेटमेंट दिया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, मतलब सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि यहाँ पे कांवड़ यात्रा नहीं होनी चाहिए, ठीक है, और ये प्रोसीड नहीं कर सकता क्योंकि इस समय पैंडमिक अभी भी नहीं सुधरा है। अगर हम लोग बात करें तो कोविड आज के टाइम पर आपको अभी भी सिचुएशन जो है वो सुधरती हुई नहीं नजर आएगी। तो यहाँ पे एक चीज़ तो पहले आपको ध्यान रखनी है अपने एग्जाम के लिए, वो है कांवड़ यात्रा, ठीक है। ये आपका जीएस पेपर वन कल्चर से रिलेट हो जाएगा, बिल्कुल होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे कि कांवड़ यात्रा क्या होती है पहले इसको समझ लेते हैं, then उसके बाद हम लोग इस आर्टिकल को डिस्कस करेंगे। कांवड़ यात्रा एक एनुअल पिलग्रिमेज है। यहाँ पे क्या होता है, जो भी डिवोटीज़ होते हैं, जो भी शिव जी के भक्त होते हैं, वो यहाँ पर हरिद्वार, गौमुख और गंगोत्री यहाँ सभी जगह पर जाते हैं, वहाँ से जो है गंगा रिवर से पानी लेकर आते हैं, ठीक है, अपने लोकल जो भी टेम्पल्स होते हैं वहाँ पर एरिया में, तो वहाँ पर जाकर चढ़ाया जाता है। तो ये सारी चीज़ें करी जाती हैं कांवड़ यात्रा के अंदर, तो आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा क्यों बोला है कि यहाँ पे कांवड़ यात्रा प्रोसीड नहीं करी जा, करी जा सकती है? वो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि देखो आर्टिकल 21 है हमारे पास और आर्टिकल 21 बात करता है राइट टू लाइफ के बारे में, तो आपको इस चीज़ के ऊपर भी ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि कोविड के समय पर यहाँ पे कोविड फैल सकता है और यहाँ पर कहीं ना कहीं ये राइट टू लाइफ का वॉल्यूशन होगा। तो आर्टिकल 21 राइट टू लाइफ को ध्यान रखो और आर्टिकल 21 आपका एक फंडामेंटल राइट है। फंडामेंटल राइट कहाँ से शुरू होते हैं? 12 से लेकर 35 तक आपके सारे फंडामेंटल राइट्स आपको देखने को मिल जाएंगे, जिसमें से आर्टिकल 21 भी एक one of the fundamental right है। ओके, और कौन कौन से फंडामेंटल राइट्स है तो आप यहाँ पे देख सकते हो, जैसे मैंने बताया है 12 से लेकर 35 तक आपको फंडामेंटल राइट्स देखने को मिलेंगे। पार्ट थर्ड के अंदर ये सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। आर्टिकल 14 से 18 बात करता है राइट टू इक्वालिटी के बारे में, 19 से 22 बात करता है राइट टू फ्रीडम के बारे में, आर्टिकल 23 से लेकर 24 तक बात करता है राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन के बारे में, 25 से लेकर 28 तक right to freedom of religion, then उसके बाद 29 से 31 cultural and educational rights, then 32 से लेकर 35 तक राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, ये कुछ फंडामेंटल राइट्स आप लोग पॉलिटी में भी इनको पढ़ने वाले हो। ओके, अबे हो जा सही, हाँ चलो अब यहाँ पे हम बात करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो यहाँ पे एक छोटा सा आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा जहाँ पर हाईकोर्ट ने बोला है कि यहाँ पे अगर आप लोग बच्चों को वैक्सीनेशन दे रहे हो, यानी कि 18 साल से कम उम्र वाले अगर बच्चों को वैक्सीनेशन प्रोवाइड किया जा रहा है तो आप बिना एक क्लिनिकल ट्रायल के नहीं दे सकते। अगर आप बिना क्लिनिकल ट्रायल के ये सारी चीज़ें दे रहे हो, अगर आप लोग बिना क्लिनिकल क्लिनिकल ट्रायल के ये चीज़ें इंप्लीमेंट कर रहे हो तो ये एक डिज़ास्टर बनकर आएगा। ऐसा यहाँ पे दिल्ली हाई कोर्ट का स्टेटमेंट है। आप लोग देख सकते हो कि दिल्ली हाई कोर्ट ने फ्राइडे में बोला है अगर यहाँ पर आप लोग कोविड नाइन्टीन वैक्सीन्स को एडमिनिस्टर करते हो और आप कह सकते हो बच्चे को देते हो बिना क्लिनिकल ट्रायल से तो एक डिज़ास्टर होगा और इसके ऊपर अच्छे से पहले आपको ट्रायल्स लेना पड़ेगा, अच्छे से यहाँ पर जांच करनी पड़ेगी, एफिकेसी देखनी होगी कितना सिक्योर है। तो ये सारी चीज़ें देखने के बाद जो है आपको यहाँ पर जो भी 12 से लेकर 17 एज के जो भी ग्रुप के चिल्ड्रन हैं उनको आप लोग ये वैक्सीन दे सकते हो। तो छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, ज़्यादा इसमें कुछ खास देखने को नहीं मिलेगा। उसके बाद जो छोटे छोटे आर्टिकल है यहाँ पे भी कुछ इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस यहाँ पे न्यूज़ है क्योंकि हो सकता है एडिटोरियल में आपको ये आर्टिकल देखने को मिल जाए आने वाले टाइम पर, तो उसी वजह से हम लोग को उसको कवर करना होगा। यहाँ पे एक आर्टिकल है जिसमें बोला गया है, अभी आपको मालूम होगा अफगानिस्तान के अंदर क्या सिचुएशन है। अफगानिस्तान के अंदर तालिबान को लेकर बहुत ज़्यादा डिस्प्यूट्स क्रिएट हो रहे हैं, दुनिया भर में इन्हीं की चर्चा हो रही है, अफगानिस्तान की, अफगानिस्तान और तालिबान की इन्हीं चीज़ की चर्चा हो रही है, ठीक है, दुनिया भर में आज के टाइम पर। तो आप देख पाओगे उसी से रिलेटेड एक आर्टिकल है। अब क्या हुआ है, एक इंडियन फोटो जर्नलिस्ट है, यहाँ पे आप देख सकते हो यह व्यक्ति हैं, एक फोटो जर्नलिस्ट हैं, इनको मार दिया गया है अफगानिस्तान के अंदर, नाम है दानिश सिद्दीकी। ओके, तो यहाँ पे बोला यह जा रहा है एक इंडियन फोटो जर्नलिस्ट को मार दिया गया और आप कह सकते हो कि इनको हो सकता है यहाँ पर ये जो क्लैश हो रहा था अफगान स्पेशल फोर्स के बीच में और तालिबान अटैकर्स के बीच में, उसी बीच में इनकी डेथ हुई है। ये आप कह सकते हो आर्टिकल है, ये तोलो न्यूज़ का है। तोलो न्यूज़ एक न्यूज़ चैनल है काबुल का। काबुल क्या है, अफगानिस्तान की कैपिटल है। तो यहाँ पर बोला यह जाता है जो ये मिस्टर सिद्दीकी हैं ये काम करते थे रूटर्स के लिए। रूटर्स भी एक न्यूज़ एजेंसी आप लोगों को मालूम होगा, बहुत सारे आर्टिकल्स पब्लिश होते हैं, बहुत सारे रेगुलर बेसिस पर आर्टिकल्स पब्लिश करता है। तो रूटर्स न्यूज़ एजेंसी में वर्क करते थे।
आप कह सकते हो यहाँ पे बोला ही जा रहा है इन्होंने काफ़ी सारे क्लैशेस को कवर किया था रूटर्स न्यूज़ एजेंसी के अंदर, ठीक है। तो उन क्लैशेस की वजह से ही भी हो सकता है, या फिर इनकी जो डेथ हुई है वो कहाँ पे हुई है, स्पिन बोल्दक डिस्ट्रिक्ट के अंदर, ऐसी चीज़ें यहाँ पर बताई जा रही हैं, ठीक है। और काफ़ी सारा एरिया आज के टाइम पर तालिबान कब्जा ही चुका है, तो आप वो सारी सिचुएशन भी देख पाओगे। और अफगानिस्तान से रिलेटेड आर्टिकल आप लोग देख पा रहे होंगे पिछले एक हफ्ते से लगातार देखने को मिल रहा है और आने वाले टाइम पे और भी बहुत सारे आर्टिकल्स इसके ऊपर पब्लिश होते ही रहेंगे। देन उसके बाद यहाँ पे एक छोटा सा आर्टिकल है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं होगा, बट यहाँ पर आप देख सकते हो सिचुएशन क्या क्रिएट हो रही है। लगभग दस हज़ार से ज़्यादा जो जिहादीज़ हैं वो पाकिस्तान क्रॉस करके अफगानिस्तान अफगान में पहुँचे, ऐसा यहाँ पे अफगान प्रेसिडेंट का कहना है, ठीक है। तो यहाँ पे अफगानिस्तान के प्रेसिडेंट का एक स्पीच हुई थी, हार्ड हिटिंग स्पीच हुई थी, जहाँ पर जो अफगानिस्तान के प्रेसिडेंट है मिस्टर अब गनी, इन्होंने बोला लगभग दस हज़ार से जो जिहादी फाइटर्स हैं ये एंटर्ड कर चुके थे अफगानिस्तान में, पिछले महीने की ये बात है। और ये सारी जो बात है ये सब एक इंटेलिजेंस रिपोर्ट ने करी थी पब्लिश, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आप देख पाओगे, ये इनके द्वारा बताया गया है। फिलहाल इसमें ज़्यादा कुछ आपको इंपॉर्टेंट देखने को नहीं मिलेगा, आप पढ़ पढ़ कर ये न्यूज़ हटा सकते हो। जहाँ पर इंपॉर्टेंट होगा वहाँ पर मैं आपको डेफिनेटली बताने वाला हूँ, वहाँ पर थोड़ी सी और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मैं आपको प्रोवाइड करवाने वाला हूँ, ठीक है। देन उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आप यहाँ पर देख सकते हो, ये चर्चा हो रही है कि जो सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट ने बोला यह है कि जो भी बेल ऑर्डर्स हैं उसको आप लोग इंस्टेंटली सेंड करो टू द जेल अथॉरिटीज़। अब यहाँ पे इसका मतलब क्या है, देखो इसको हम लोग अच्छे से समझते हैं। यहाँ पे हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं एन वी रमन साहब, ठीक है। अब इन्होंने यहाँ पर बोला है कि देखो जो बेल होता है, मान लो कि अभी यहाँ पर कोर्ट से बेल मिल गई है इस व्यक्ति को, ये व्यक्ति जेल में है, ठीक है, इसको अब कोर्ट से बेल मिल गई है, लेकिन अभी क्या है, बेल मिलने का समय पे और प्लस इसको जेल से रिलीज़ करने का टाइम के बीच में एक गैप हो जाता है। जब तक जो ये जेल अथॉरिटीज़ हैं उनके पास ये बेल आएगा हार्ड कॉपी में, ठीक है, हार्ड कॉपी में जब बेल आएगा तो वो जेल अथॉरिटी वाले जो है इस बंदे को, इस जो ये कैदी है, प्रिजनर है, इसको रिहा करेंगे, ठीक है, इसको आप कह सकते हो रिलीज़ कर देंगे। लेकिन ये जो बीच का टाइम पीरियड है, क्योंकि इसको बेल तो काफ़ी दिन पहले मिल गई, लेकिन जो बीच का टाइम पीरियड है जब तक ये हार्ड कॉपी आएगी जेल अथॉरिटी के पास, उसके बाद जो है इसको रिलीज़ किया जाएगा, वो टाइम पीरियड कहीं ना कहीं आप कह सकते हो कि कहीं ना कहीं बहुत सारी चीज़ों का हनन करता है। तो यहाँ पर वही चीज़ यहाँ पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के द्वारा बोली गई है कि आपको तुरंत ही काम करना होगा, जैसे यहाँ पर बेल मिली है किसी भी व्यक्ति को तो उसको फटाफट आप रिलीज़ करो, ऐसा नहीं है आप थोड़ा सा टाइम गैप रखो, क्योंकि ये इंटरनेट का ज़माना है और आप यहाँ पे हार्ड कॉपी की बात कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पाओगे उसी वजह से इनका ये स्टेटमेंट है कि in this age of information and communication technology, और आप लोग आज के टाइम पर भी क्या कर रहे हो, स्काइज में देख रहे हो पीजन्स को, ठीक है। तो कुछ इस टाइप का यहाँ पर एक मुहावरा सा मारा गया है, तो आप यहाँ पर देख सकते हो। तभी यहाँ पे हम लोग बात करते हैं जो चीफ जस्टिस हैं, इन्होंने यहाँ पर एक स्पेशल बेंच को हेड किया है। इन्होंने बोला जो भी प्रिजनर्स हैं, ठीक है, जो भी प्रिजन जेल के अथॉरिटीज़ वगैरह हैं, ठीक है, उन लोगों को पहले एक हैंड हार्ड कॉपी आती है, हार्ड कॉपी का इंतजार करते हैं, देन उसके बाद यहाँ पर किसी भी व्यक्ति को वो रिलीज़ करते हैं। तो ये सारी चीज़ों में टाइम लग जाता है। और ये सारी जो बीच का टाइम पीरियड है ना, इसमें क्या हो रहा है, इसमें जो भी प्रिजनर है, जो भी कैदी है, उसका जो भी राइट टू लिबर्टी है, राइट टू डिग्निटी है, वो कहीं ना कहीं अफेक्ट हो रही है। तो इन चीज़ के ऊपर भी आपको फोकस करना पड़ेगा, जो भी बेल वगैरह है वो तुरंत ही देनी पड़ेगी, ऐसा यहाँ पर बोला गया है। उसके साथ यहाँ पर जो सोल्यूशन है वो आप कह सकते हो क्या है, जो चीफ जस्टिस हैं इन्होंने जस्टिस एल नागेश्वर राव के साथ मिलकर आप कह सकते हो एक नई स्कीम को रोल आउट किया है। नई स्कीम का नाम है फास्टर। फास्टर का मतलब है fast and secure transmission of electronic records, ठीक है, जिसमें क्या होगा, सुप्रीम कोर्ट बहुत तुरंत ही जल्द ही यहाँ पर क्या करेगी, जो भी चीज़ें भेजनी होगी तुरंत यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिकली ट्रांसमिट कर देगी, जो बेल वगैरह है वो तुरंत पहुँच जाएगा और उस व्यक्ति को तुरंत से रिहा किया जाएगा, तुरंत से रिलीज़ किया जाएगा जेल से। ऐसा यहाँ पे कुछ आपको देखने को मिल जाएगा। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नाउ यहाँ पर आपको एक छोटा सा आर्टिकल देखने को मिलेगा। यहाँ पर मेकेदातु प्रोजेक्ट के बारे में बात हो रही है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, लगातार न्यूज़ में आपको ये कवर करा जाता हुआ देखने को मिलेगा। नाउ सेंटर ने क्या अपने एक एश्योरेंस दिया है कि जो कर्नाटका है वो उसको अलाउ नहीं किया जाएगा कि वो अपना ये जो मेकेदातु डैम प्रोजेक्ट है इसका कंस्ट्रक्शन करे, ठीक है, इसको अलाउ नहीं किया जाएगा, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है, ठीक है। पहले क्या होगा, पहले इनको अप्रूवल चाहिए कावेरी वाटर मैनेजमेंट अथॉरिटी के साथ, ठीक है। जैसे यहाँ पर अप्रूवल मिलेगा देन उसके बाद यहाँ पर ये कंस्ट्रक्शन वगैरह करेंगे। अभी हो क्या रहा है, ये जो मेकेदातु प्रोजेक्ट है ना, इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा डिस्प्यूट रहते हैं। अब काफ़ी ज़्यादा डिस्प्यूट कर्नाटका और तमिलनाडु के बीच में ये डिस्प्यूट्स रहते हैं। ये मेकेदातु प्रोजेक्ट क्या है इसके बारे में बात करते हैं। ये Mekedatu project GS paper one, GS paper two के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। ये कुछ टॉपिक्स है जहां से आप लोग इस पर्टिकुलर टॉपिक को रिलेट कर सकते हो। मेकेदातु प्रोजेक्ट के बारे में बात करें तो ये 9000 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट है, जिसका मेन काम है स्टोर करना, सप्लाई करना वाटर को for the drinking purpose for the Bengaluru city, ठीक है। बेंगलुरु सिटी के लिए यहाँ पर ये सारा काम किया जाएगा। यहाँ पर वाटर को स्टोर करना, उसको सप्लाई करने का काम किया जाएगा। लगभग 4000 मेगावाट का जो पावर है आप कह सकते हो वो भी यहाँ से जनरेट करने की बात करी गई है, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पर इसको पहली बार अप्रूवल मिला था, अप्रूव किया गया था कर्नाटका स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा 2017 में। उसके बाद यहाँ पर इसने अप्रूवल रिसीव किया और भी बहुत सारी मिनिस्ट्रीज से, जैसे कि ministry of water resources for the detail project report. तो यहाँ पर इन्होंने अप्रूवल तो रिसीव करे हैं बहुत सारे, लेकिन फिर भी यहाँ पर इस पूरे प्रोजेक्ट को लेकर डिस्प्यूट रहते हैं। डिस्प्यूट क्यों रहते हैं देखो पाओगे आप 2018 में क्या हुआ था, क्योंकि ये 2017 में इस प्रोजेक्ट की नींव रखी गई, 2018 में जो तमिलनाडु है वो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट पहुँचता है इस प्रोजेक्ट के अगेंस्ट में, ठीक है। यहाँ पे कहता यह है कि जो कर्नाटका है वो कहीं ना कहीं जो फ्लो ऑफ वाटर है उसको अफेक्ट करता हुआ नजर आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है कि कर्नाटका अब क्या कर रहा है, वहाँ पे स्टोर करेगा वाटर को, डैम प्रोजेक्ट बना रहा है तो वहाँ पे पानी को स्टोर कर लिया जाएगा। अब ये जो नदी है ये तमिलनाडु तक बहती है, तो क्या होगा, तमिलनाडु में पानी नहीं पहुँच पाएगा, ऐसा यहाँ पर तमिलनाडु का कहना है। मैं आपको मैप में दिखाता हूँ, ये आप लोग देख पाओगे, ये इंडिया का मैप है। इंडिया के मैप में नीचे की साइड आपको ऊपर कर्नाटका देखने को मिलेगा और नीचे तमिलनाडु देखने को मिलेगा। यहाँ पर मेकेदातु प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है, नीचे ये वाटर फ्लो होता है, ठीक है। अब ये जो जब नीचे वाटर फ्लो होता है तो तमिलनाडु का कहना यह है कि काफ़ी हद तक जो वाटर का फ्लो है वो अफेक्ट होगा, काफ़ी हद तक वाटर जो है कर्नाटका के अंदर इस्तेमाल किया जाएगा, इसको स्टोर किया जाएगा। तो इस वजह से यहाँ पर तमिलनाडु नहीं चाहता है कि ये प्रोजेक्ट बनाया जाए, ठीक है। ये सारे डिस्प्यूट जो हैं इन दोनों के बीच में चलता ही रहता है, तो उसी के रिगार्डिंग यहाँ पर ये पर्टिकुलर आर्टिकल भी आपको देखने को मिल जाएगा। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नाउ यहाँ पर नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है, हमारे प्राइम मिनिस्टर ने उद्घाटन कर दिया है मॉडर्न गांधीनगर स्टेशन का। कहाँ पर? गुजरात में, क्योंकि गांधीनगर क्या है, गुजरात की कैपिटल है। ओके, तो जो प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी, उन्होंने फ्राइडे में वर्चुअली इनॉग्रेट किया है। वर्चुअली मतलब वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से जो है यहाँ पर इनॉग्रेशन किया गया, उद्घाटन किया गया एक तरीके से रीडेवलप्ड रेलवे स्टेशन का, कहाँ पर? गुजरात की कैपिटल गांधीनगर के अंदर। और इस रेलवे स्टेशन के अलावा एक फाइव स्टार होटल है, उसका भी यहाँ पर इनॉग्रेशन किया गया है। देन उसके बाद आप कह सकते हो कि इनके द्वारा बहुत सारे स्टेटमेंट दिए गए कि मॉडर्न फैसिलिटीज़ एंजॉय करनी चाहिए, ये सारी चीज़ें बोली गई हैं जो कि इंपॉर्टेंट नहीं है। बट आप यहाँ पे आप ये चीज़ और भी देख सकते हो कि इस प्रोजेक्ट के अलावा और भी बहुत सारी चीज़ों का इनॉग्रेशन किया है, जैसे कि रीडेवलप्ड वादनगर रेलवे स्टेशन का यहाँ पर इन्होंने उद्घाटन किया, कहाँ पर? अपने होम टाउन नॉर्थ गुजरात के, के नॉर्थ गुजरात के अंदर। और इनका इन्होंने खुद अपने यहाँ पर बोला है वीडियो कॉन्फ्रेंस में कि इनके फादर जो है वहाँ पर चाय बेचा करते थे, कुछ ऐसी यहाँ पर स्टेटमेंट आपको ये देखने को मिल जाएगी। देन उसके अलावा आप कह सकते हो ये सारे प्लेटफॉर्म्स और ये स्टेशन इसका उद्घाटन करने के बाद और भी बहुत सारी चीज़ों का उद्घाटन किया गया है, जैसे कि यहाँ पे बोला जा रहा है एक नेचर पार्क है, एक्वेटिक गैलरी है और रोबोटिक गैलरी है साइंस सिटी के अंदर, तो उन सब चीज़ों का भी उद्घाटन किया गया। एक्वेटिक गैलरी काफ़ी बड़ी बनाई गई है, लगभग पंद्रह हज़ार स्क्वायर मीटर के अंदर यहाँ पे पूरी फैली हुई आपको देखने को मिलेगी। और ये भारत का एक लार्जेस्ट एक्वेरियम होगा, जहाँ पर उस एक्वेरियम का आप समझते होंगे जिसके अंदर मछली वगैरह या फिर जो मैरीन एनिमल्स हैं उनको रखा जाएगा, इंक्लूडिंग इसके अंदर पेंगुइन्स वगैरह भी आपको देखने को मिल जाएंगे। और बोला यह जा रहा है इस बड़े से एक्वेरियम के अंदर लगभग एक सौ अट्ठासी, one hundred and eighty eight marine species आपको देखने को मिल जाएंगी। ओके, तो ये सारी चीज़ें हो जाती हैं और इन्हीं चीज़ का यहाँ पर उद्घाटन किया गया है, तो आप लोग इसके बारे में ध्यान रख सकते हो। रोबोटिक गैलरी है, उसका भी यहाँ पर उद्घाटन किया गया है और भी यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको यहाँ पर इन्होंने इनॉग्रेट किया। देन उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, और क्या इंपॉर्टेंट, तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे एक एक्टर हैं सुरेखा सिकरी, बचपन में आप लोगों ने देखा होगा। तो यहाँ पर इनको बोला जाता है तीन नेशनल अवार्ड्स की विनर भी हैं। अभी फ़िलहाल इनकी डेथ हो गई है, आप लोग अब पहचान जाओगे, ठीक है, पहचान गए होंगे, आप लोगों ने काफ़ी सारी फिल्म्स में देखा होगा, ठीक है, सीरियल्स में देखा होगा। मैं छोटा था तो मैंने देखा था सीरियल में <laughs> तो मुझे तो पहचान में आ गई। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि इनकी डेथ हो गई है फ़िलहाल, एक दुखद खबर है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो है आप ये तीन नेशनल अवार्ड्स की विनर भी हैं, तो अब इसी वजह से ये पर्टिकुलर पर्सनैलिटी न्यूज़ के अंदर आपको देखने को मिल जाएंगी। वनडे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्योंकि इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। इनकी एज थी 76 और आप कह सकते हो जो अलग अलग अवार्ड्स विन किए हैं इन्होंने वो अलग अलग परफॉर्मेंस के लिए किए हैं, जैसे कि तमास मामाओ, ठीक है, तमास मम्मो और उसके बाद बधाई हो, कुछ इस टाइप की यहाँ पे इनके अंदर इन्होंने परफॉर्मेंस दी थी अपनी, तो उसकी वजह से भी यहाँ पर इनको ये अवार्ड्स वगैरह दिए हैं। देन उसके बाद काफ़ी सारे सीरियल्स में इन्होंने वर्क किया है, ऐसा यहाँ पर सारे स्टेटमेंट आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है।
जो भी चीज़ें हैं, तो आप यहाँ पर एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन रख सकते हो। और इनके बारे में अगर हम लोग बात करें तो ये एक एक रिचर फैमिली से शुरू से ही बिलोंग करती थी। इनकी जो मदर थी वो एक टीचर थी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि पहले से यहाँ पर एक रिचर फैमिली से बिलोंग करती थी, ऐसा भी यहाँ पर आपको ये देखने को मिल जाएगा। ओके, तो ये छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन आपको ध्यान रखना है, वनडे एग्जाम में पूछी जा सकती है। देन उसके बाद आते हैं पेज नंबर नाइन के ऊपर और देखते हैं हमारे लिए क्या है इंपॉर्टेंट आर्टिकल। तो यहाँ पर तो कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट देखने को नहीं मिलेगा, एक आर्टिकल ये देखने को मिलेगा। आज कुछ ज़्यादा खास आर्टिकल आपको देखने को मिलेंगे नहीं, और सैटरडे भी है। अभी हम लोग एडिटोरियल पर चलेंगे, एडिटोरियल अच्छे अच्छे आए हुए हैं। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें जो डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह जी, इन्होंने यहाँ पर आ, मीटिंग करी है एंटनी के साथ। एंटनी कौन है? एंटनी पवार। अभी यहाँ पर क्या है, देखो मानसून सेशन के अहेड जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर है राजनाथ सिंह जी, इन्होंने फ्राइडे में मीटिंग करी अपने predecessor Congress leader A K Antony and National Congress party chief Sharad Pawar. ये दो व्यक्ति से मीटिंग हुई है और यहाँ पर इन्होंने चर्चा करी है। ये जो इंडिया चाइना का स्टैंड ऑफ है, ये जो दिक्कत चल रही है ईस्टर्न लद्दाख वाले रीजन में, उसको लेकर चर्चा करी गई। Then उसके बाद यहाँ पर एलएसी के अलावा आप कह सकते हो जो कांग्रेस के लीडर हैं राहुल गांधी, इन्होंने भी बहुत सारे इशूज़ उठाए आज के टाइम पर कि देखो नेशनल सिक्योरिटी को लेकर इशूज़ उठाएं कि आज के टाइम पर हमारी जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं उनमें बहुत ज़्यादा बवाल चल रहा है, जैसे कि पाकिस्तान में तो ऑलरेडी चलता है, पाकिस्तान चाइना से इंडिया के रिलेशंस वैसे भी अच्छे नहीं है। देन उसके बाद आज के टाइम पर अफगानिस्तान में जो तालिबान वाला सिचुएशन क्रिएट हो रहा है, तालिबान जो है काफ़ी सारी चीज़ों को कैप्चर कर चुका है, कर भी रहा है, ये भी एक दिक्कत कहीं ना कहीं क्रिएट होती हुई आएगी। तो ऐसा यहाँ पे कांग्रेस लीडर राहुल गांधी का स्टेटमेंट है, ये सारी चीज़ें आप लोग देख पाओगे। ओके, देन उसके बाद आता है नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो यहाँ पे आता है पेज नंबर टेन, काफ़ी सारे आर्टिकल वैक्सीन और केसेस से रिगार्डिंग है। तो जैसे कि सेंटर जो है आज के टाइम पर लाएगी मॉडर्ना वैक्सीन को, तो उसके बारे में चर्चा करी गई है। फिलहाल कुछ यहाँ पे खास देखने को नहीं मिलेगा, खास है इस वाले आर्टिकल में, क्या खास है तो मैं अभी आपको बताऊंगा। देखो यहाँ पे बात करी गई है लगभग 86% से भी ज़्यादा जो ब्रेक थ्रू इन्फेक्शन है वो हो रहा है डेल्टा की वजह से। नाउ ये जो डेल्टा वेरिएंट है इसी से सबसे ज़्यादा केसेस फैले हैं, इसी से सबसे ज़्यादा इन्फेक्शन हुआ है, ऐसा यहाँ पर आपको स्टेटमेंट देखने को मिलेगा। यह डेल्टा वेरिएंट क्या है इसके बारे में हम चर्चा करते हैं। डेल्टा वेरिएंट समझने से पहले आप समझ लो वेरिएंट्स की दो कैटेगरीज को बांटा गया है, एक है वेरिएंट ऑफ कंसर्न और दूसरा है variant of interest. Variant of concern के अंदर ऐसे बहुत सारे वेरिएंट्स आपको देखने को मिलेंगे कोविड के, जो कि आप कह सकते हो काफ़ी खतरनाक हैं, और जो वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट के अंदर आपको देखने को मिलेंगे जो कि इतने खतरनाक नहीं है। अब आप देख सकते हो ये डेल्टा नाम दे दिया गया इंडियन वेरिएंट को, ठीक है, गामा वेरिएंट नाम दिया ब्राज़ील को। तो ये सारे वेरिएंट्स के नाम कौन दिया है तो आपको ध्यान रखना है W H O World Health Organization ने इन सारे वेरिएंट्स को नाम दिया है। नहीं तो पहले इसको जिस कंट्री के अंदर कोई भी वेरिएंट डिस्कवर किया गया है उसी कंट्री का नाम दे दिया जाता था। जैसे कि इंडिया के अंदर डिस्कवर किया गया तो उसको इंडियन वेरिएंट बोला जाता था, यूके के अंदर डिस्कवर किया गया तो उसको यूके वेरिएंट बोला जाता था। लेकिन डब्ल्यू एच ओ बीच में आया, डब्ल्यू एच ओ ने बोला ये कहीं ना कहीं आपको दिक्कत देते हुए निकला नज़र आएगा, तो उसी की वजह से जो है यहाँ पर अलग अलग नाम दिए गए। तो आप लोग यहाँ पर एक चीज़ देख सकते हो, जो यहाँ पर इंडिया के अंदर एक वेरिएंट था जो कि डिस्कवर किया गया था, जिसको हम लोग B point one point six one seven two बोलते हैं, इसको ये डेल्टा नाम दिया गया था, आपको ध्यान देना है। उसके बाद ब्राज़ील के अंदर आपको एक वेरिएंट देखने को मिलेगा, उसको गामा दिया गया है। यूके के अंदर देखने को मिलेगा, उसको अल्फा नाम दिया गया है। इनमें से भी जो सबसे खतरनाक है वो डेल्टा ही है। इन्फेक्शन रेट जो डेल्टा का है वो यहाँ पर सिक्स परसेंट बताया जाता है। अब आप समझ सकते हो सिक्स परसेंट का मतलब ये है कि अगर एक व्यक्ति डेल्टा से इन्फेक्टेड है तो वो छः अदर व्यक्ति को जो है ये आप कह सकते हो डेल्टा से इन्फेक्ट कर सकता है। ओके, देन उसके बाद वेरिएंट ऑफ कंसर्न के अंदर भी आपको बहुत सारे वेरिएंट्स देखने को मिलेंगे। इसके अंदर भी इंडिया ने एक वेरिएंट है इंडिया का, जो कि इंडिया के अंदर डिस्कवर किया गया था, वो था B point one point six one seven one. आप कहोगे सेम ही तो है, नहीं, यहाँ पर सिक्स वन सेवन वन है, पीछे सेवन वन है, और इधर जो वेरिएंट ऑफ कंसर्न के अंदर आता है वो सेवन टू है। ओके, ये आपको ध्यान देना है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वेरिएंट ऑफ कंसर्न के अंदर क्या है, वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट के अंदर क्या है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल है, मिनिस्ट्री ने क्लियर कर दिया है रूल्स फॉर विंटेज कार्स। जो भी यहाँ पर विंटेज कार्स होंगी और आप कह सकते हो एक लग्जरी कार्स भी आपको देखने को मिल जाएंगी। नाउ एक हाई क्वालिटी के जो कार्स देखने को मिलेंगी, अब उनके लिए नए रूल्स लेकर जा चुकी है मिनिस्ट्री। देखो कि यहाँ पे पहली बार ऐसा हुआ है कि इंडिया ने कुछ ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशंस लेकर आए हैं इन विंटेज कार के रजिस्ट्रेशन के लिए। इनके रजिस्ट्रेशन के लिए पहले रूल्स नहीं थे। अब यहाँ पे आप देख पाओगे जो यूनियन लॉ मिनिस्ट्री है, इन्होंने यहाँ पर अप्रूवल दिया है कि ये लोग बदलाव करेंगे सेंट्रल मोटर व्हीकल रूल्स 1989 के अंदर में। अब इसके अंदर चेंज करने के बाद जो रजिस्ट्रेशन वाला प्रोसेस है उसके अंदर काफ़ी बदलाव होगा। देखो बहुत सारी कार्स जो ऑलरेडी यहाँ पर रजिस्टर्ड हैं उनको छोड़ो, अब यहाँ पर बहुत सारी कार्स हैं जो कि रजिस्टर्ड नहीं है तो उनके लिए नया रजिस्ट्रेशन होने वाला है। और आप कह सकते हो इन न्यू रूल्स के अंडर जो विंटेज कार हैं उनको यहाँ पे परमिशन नहीं मिलेगी, वो रोड पर नहीं चल सकती हैं फॉर कमर्शियल पर्पज़, यानी कमर्शियल पर्पज़, कमाने के पर्पज़ से जो है यहाँ पर आप कह सकते हो एक तरीके से वो रोड पर नहीं चलती हुई नजर आएंगी, उनको परमिशन नहीं मिलेगी। देन उसके बाद यहाँ पे कह सकते हो ये जो विंटेज कार्स होने वाली हैं, जो पुरानी आपको कार्स ये भी देखने को मिलेंगी। देन उसके बाद यहाँ पे जो ये इनकी रजिस्ट्रेशन की फ़ीस होने वाली, नई नई जो फीस होगी रजिस्ट्रेशन की वो आपको बीस हज़ार के आसपास देखने को मिलेगा। और जो सब्सिक्वेंट रजिस्ट्रेशन होने वाला है, ये जो एक तरीके से जिनका पहले से ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन हो चुका है उनका आपको पाँच हज़ार रुपये का कॉस्ट ये देखने को मिलेगा। तो कुछ ये अलग सी चीज़ें लाई गई हैं, उसके बारे में यहाँ पर एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, ज़्यादा आपको कुछ यहाँ पर देखने को मिलेगा नहीं। ओके, देन उसके बाद आगे बढ़ेंगे। देन उसके बाद एक छोटा सा आर्टिकल यहाँ पर दे रखा है, D R I unearth smuggling of luxury cars. यहाँ पे जो डी आर आई है ये है डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस। इन्होंने यहाँ पर जो लग्जरी कार्स की स्मगलिंग हो रही थी तो उसको यहाँ पे पकड़ा है, तो उसके बारे में यहाँ पे चर्चा हो रही है। और जो डी आर आई है ये बहुत टाइम बाद न्यूज़ में है, बहुत टाइम बाद, बहुत टाइम हो चुका है, अरसों हो चुके हैं डी आर आई को पढ़े हुए, बहुत सारे लोग तो पहली बार पढ़ेंगे। ये जो डायरेक्टरेट रेवेन्यू ऑफ इंटेलिजेंस है जिसको हम लोग डी आर आई बोलते हैं, और ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये क्या है तो बहुत टाइम बाद आप लोग पढ़ने वाले हो, तो इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। देखो हुआ क्या है, अभी जो व्हीकल्स हैं वो इंडिया के अंदर लाए जा रहे थे using the names of foreign diplomats. ठीक है, फॉरेन डिप्लोमेट्स का नाम इस्तेमाल करके यहाँ पर इसको लाया जा रहा था, इसकी स्मगलिंग हो रही थी। नाउ इस चीज़ को अनर्थ किया गया। जो डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस है उन्होंने फ्राइडे में अरेस्ट किया है तीन लोगों को। ठीक है, तीन लोगों में कौन कौन है? एक है chief executive officer of Gurugram based dealership. ठीक है, उसके बाद यहाँ पर और भी बहुत सारे लोग हैं क्योंकि इनका बहुत बड़ा रोल था स्मगलिंग में। इन्होंने यहाँ पर हाई एंड व्हीकल्स जो हैं इंडिया के अंदर स्मगल किए हैं। ठीक है, फॉरेन डिप्लोमेट्स का नाम इस्तेमाल करके काम किया गया है। जो ये एक्यूज्ड हैं इनके नाम बताए गए हैं जैसे कि लियाकत बचाऊ खान, ठीक है, निपुण मिगलानी, कुछ यहाँ पे इस प्रकार के नाम यहाँ पर दिए गए हैं। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि जो ये एजेंसी है इनको काफ़ी ज़्यादा सस्पेक्ट था, शक भी था और एक तरीके से आप कह सकते हो लगभग 20 लग्जरी व्हीकल्स को कंट्री के अंदर स्मगल किया गया है पिछले पाँच सालों के अंदर, ऐसा यहाँ पे बोला गया। काफ़ी अमाउंट की कार्स वगैरह आपको देखने को मिल जाएंगी। तो ये कुछ स्टेटमेंट्स वगैरह दिए गए हैं। तो इसको एक तरीके से अब यहाँ पे ये केस देखने वाला है कौन? ये केस देखने वाला है DRI, directorate of revenue intelligence. अब ये जो डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस है ये क्या है? ये आपके प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा, साथ ही साथ GS paper two government policies and interventions के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। डीआरआई एक अपेक्स एंटी स्मगलिंग एजेंसी है, मतलब कि जो भी स्मगलिंग होती है कंट्री के अंदर उसको रोकने का यहाँ पे काम करती है इंडिया के अंदर। ठीक है, अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है डीआरआई किसके अंडर में वर्क करता है, तो ये वर्क करता है under the central board of indirect tax and customs, जो कि ministry of finance government of India के अंडर में आता है। Now central board of excise and customs है ना, इसको पहले यही बोला जाता था लेकिन इसका नाम बदलकर बाद में central board of indirect tax and customs book करा गया है, जिसके अंडर में आपको ये डीआरआई देखने को मिलेगा। ठीक है, अब इनका काम यही है, ये भी यहाँ पर आप कह सकते हो डील करते हैं जो भी जीएसटी हो गया, स्मगलिंग को रोकना हो गया, या फिर कस्टम्स, या फिर कुछ एक्साइज ड्यूटीज़ हो गई, गुड्स एंड सर्विस टैक्स हो गया, इनका कलेक्शन वगैरह के लिए यहाँ पे बॉडी काम करती है। लेकिन डीआरआई की बात करें, डीआरआई का काम यह है, इसका टास्क यह है डिटेक्ट करना और जो स्मगलिंग है उसको एक तरीके से कम करना। और स्मगलिंग के अंदर आप लोग देख पाओगे जैसे कि ड्रग ट्रैफिकिंग हो गया, ड्रग को भी यहाँ पे जो ड्रग की इधर से उधर हेराफेरी होती है उसको भी रोकने का काम करता है। साथ ही साथ इलिसिट इंटरनेशनल ट्रेड जो हो रहा है वाइल्ड लाइफ के अंदर, देखिए वाइल्ड लाइफ के अंदर अवैध तरीके से जानवरों का ट्रेड हो रहा है, उन चीज़ों को रोकने का काम करता है। एनवायरमेंटली जो भी बहुत सारे सेंसिटिव आइटम्स हैं उनका एक तरीके से रोकने का काम करता है। जो भी स्मगलिंग हो रहा है इन सब पर्टिकुलर आइटम्स को लेकर, इन सबको रोकने का काम करता है डीआरआई। डीआरआई को डिज़ाइन किया गया है as a leading agency for anti smuggling. तो आपको ध्यान रखना है एंटी स्मगलिंग के नाम पे जो एक टॉप लीडिंग बॉडी है वो आपको डीआरआई देखने को मिलेगा। इसको बनाया गया था चार दिसंबर 1957 में। ओके, then उसके बाद आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो यहाँ पे पेज नंबर 11 और 12 ये पूरा एडवर्टीजमेंट भरा हुआ पेज है, नहीं पढ़ना हमें। उसके बाद आएंगे पेज नंबर 13 के ऊपर, दैट is world section, देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। तो यहाँ पर तो ये एक इंटरव्यू पेज है, ये इंटरव्यू पढ़ सकते हो उन व्यक्ति का, नहीं पढ़ना चाहते कोई बात नहीं। यहाँ पे एक आर्टिकल हम लोग ये देखते हैं, यहाँ पे क्या चर्चा हो रही है कि रशिया जो है आज के टाइम पर ब्लेम कर रहा है यूएस को। क्यों? क्योंकि अफगानिस्तान के अंदर जो भी आज के टाइम पर प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं उसके पीछे का रीज़न ये है कि यूएस ने बहुत तेज़ी कर दी, बहुत जल्दी मचा दी है अपने ट्रूप्स को विड्रॉ करने में। ठीक है, अपने ट्रूप्स को बहुत तेज़ी से यहाँ पर बहुत आप कह सकते हो कि जल्दी जो है यहाँ से विड्रॉ कर लिया गया है और उसी की वजह से यहाँ पर बहुत सारी कंट्रीज आज के टाइम पर ब्लेम कर रही हैं। इनफैक्ट यूएस के खुद के फॉर्मर प्रेसिडेंट जॉर्ज बुश भी यहाँ पर आप कह सकते हो यूएस को एक तरीके से ब्लेम कर रहे हैं। इनका कहना यह है कि बहुत जल्दीबाजी दिखा दी है और इसी की वजह से आज के टाइम पर अफगानिस्तान में ऐसी प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई हैं और अभी तक ऐसा कुछ नहीं था। अभी हो क्यों रहा है? क्योंकि यूएस के जो ट्रूप्स हैं, यूएस की जो आर्मी है वो अफगानिस्तान से विड्रॉ कर रही हैं, अफगानिस्तान को छोड़कर जा रही हैं। कुछ इस प्रकार की चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पर ह्यूजली ब्लेम किया गया है, आप ये सारी चीज़ें देख सकते हो, क्योंकि अफगानिस्तान के अंदर जो भी आज के टाइम पर क्राइसिस हो रहे हैं, जो तालिबान है वो आज के टाइम पर बहुत प्रॉब्लम्स क्रिएट कर चुका है। आप कह सकते हो दुनिया भर में आर्टिकल्स कवर किए जा रहे हैं। इनफैक्ट आप लोग अगर डेली ये न्यूज़पेपर एनालिसिस फॉलो कर रहे हो तो यहाँ पे आप लोग डेली देख रहे होंगे, डेली यहाँ पर ये अफगानिस्तान से रिलेटेड आर्टिकल्स छपते हुए नजर आएंगे, ठीक है। तो ये सारी दिक्कतें आपको देखने को मिल जाएंगी। तो ये कहीं ना कहीं आप कह सकते हो इसके पीछे जो है हाथ ये रशिया जो यूएस की गलती आप देख सकते हो, मतलब कि यूएस ने जो अपने ट्रूप्स है वो काफ़ी तेज़ी से विड्रॉ किए हैं। थोड़ा सा वहाँ पे सिचुएशन संभालने के बाद, थोड़ी सी कंडीशन को मेंटेन करने के बाद यहाँ पे ये काम किया जा सकता था। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है चाइना अभी और वैक्सीन्स देने वाला है श्रीलंका को। और ये जो चाइना की कौन सी वैक्सीन आपको मालूम होगा, सिनोफार्म करके उसका नाम है। तो अभी और भी बहुत सारी वैक्सीन्स लगभग चाइना गिफ्ट करेगा श्रीलंका को 1.6 मिलियन डोजेज ऑफ सिनोफार्म, ठीक है। ऐसा यहाँ पे स्टेटमेंट दिया गया और इससे श्रीलंका को बेनिफिट मिलने वाला है क्योंकि श्रीलंका के पास ऑलरेडी बहुत सारे डोजेज़ हैं, बहुत सारे लोगों को ये डोजेज़ प्रोवाइड करवा चुका है, लेकिन आज के टाइम पर प्रॉब्लम्स हैं, तो उसके रिगार्डिंग यहाँ पर चाइना और भी वैक्सीन्स प्रोवाइड करवा रहा है श्रीलंका को। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख पाओगे श्रीलंका के अंदर अभी बहुत सारे लोग रह गए हैं जिनको अस्ट्राजेनेका वाली वैक्सीन लगनी थी और भी वैक्सीन लगनी थी जो कि इंडिया के अंदर आपको देखने को मिलेंगी, लेकिन इंडिया ने अभी एक्सपोर्ट करना बंद कर दिया है क्योंकि इंडिया अपनी कंट्री के अंदर क्राइसिस संभाल रहा है इस कोविड को लेकर, ठीक है। अपनी कंट्री के अंदर हम लोग जो है इस कोविड को टैकल कर रहे हैं सभी जगह पर वैक्सीनेशन को प्रोवाइड करवा कर, तो उसकी वजह से यहाँ पर अभी क्या है कि जो भी अस्ट्राजेनेका वैक्सीन है वो यहाँ पर जापान देने वाला है श्रीलंका को, उसके बारे में यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट दिया गया है, ठीक है। फ्राइडे में यहाँ पे बोला है कंट्री जो है रिसीव करेगी 1.5 million doses of Moderna vaccine United State से, और मतलब अलग अलग जगह से वैक्सीन आती हुई नजर आएंगी श्रीलंका के अंदर। ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन है, ध्यान रख सकते हो। देन उसके बाद आएंगे पेज नंबर 14 के ऊपर, दैट इज बिजनेस सेक्शन. देखेंगे इकोनॉमी से रिलेटेड आर्टिकल को। यहाँ पे चर्चा है कि इंडिया के अंदर जो जून का ऑयल इंपोर्ट था वो काफ़ी ज़्यादा लोवेस्ट रहा है पिछले 9 महीनों के अंदर, यानी कि पिछले 9 महीनों में जो इंडिया ने जून के अंदर ऑयल को इंपोर्ट किया है, क्रूड ऑयल को हम लोग ओपेक कंट्री से इंपोर्ट करते हैं, ओपेक प्लस कंट्री से इंपोर्ट करते हैं, ठीक है। ऑर्गेनाइजेशन पेट्रोलियम एक्सपोर्टिंग कंट्रीज जो हैं, तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लोवेस्ट रहा है, हमने काफ़ी कम खरीदा है। उसके पीछे का रीज़न आपको मालूम होगा, प्राइसेस वगैरह हैं और काफ़ी सारे प्राइसेस के साथ साथ क्राइसिस भी हैं, इन्फ्लेशन वगैरह आप देख पाओगे काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा और डिमांड ये कम हुई है, ऐसा यहाँ पे बोला गया है।
लेकिन उससे पहले डिमांड थोड़ी सी सही थी। आ, लेकिन यहाँ पे अगर हम मई के कंपेयर मई के कंपैरिजन करें तो मई के कंपैरिजन में जून का जो है ऑयल इंपोर्ट कम हुआ है, ऐसा यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट दिया गया है। फिलहाल इसमें ज़्यादा कुछ चीज़ें याद करने लायक है नहीं, मतलब कि देखने लायक है नहीं, समझने लायक नहीं है। तो यहाँ पे आप लोग एक चीज़ पढ़ ही सकते हो, वो है ओपेक, ठीक है। इस ऑर्गेनाइजेशन पेट्रोलियम एक्सपोर्टिंग कंट्रीज़, इसके अंदर कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं। अच्छा, ओपेक और ओपेक प्लस के बीच में क्या डिफरेंस है, ये ज़रा आप लोग मुझे आज नीचे कमेंट सेक्शन बताओ, क्योंकि ओपेक और ओपेक प्लस का डिफरेंस मैं ऑलरेडी बहुत बार बता चुका हूँ। नोट्स आपको टेलीग्राम पर सारे मिल ही जाएंगे। ओके, नाउ बढ़ते हैं एडिटोरियल सेक्शन पर, देखेंगे आज के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को। उससे पहले ये पिक्चर दिखा दूँ, ये तो आपने देख ही लिया होगा थंबनेल के अंदर। ये को जो वैक्सीन को लेकर स्कैम हो रहा है, ठीक है, कोलकाता के अंदर ये वैक्सीन स्कैमस्टर देखने को मिले हैं, उसी को लेकर यहाँ पे एक पूरा पूरा आर्टिकल पब्लिश हुआ था। तो सैटरडे में यहाँ पर एडिटोरियल एक पेज पर आता है, एक पेज दूसरे पेज पर नहीं आता है, तो दूसरे पेज पर ग्राउंड जीरो का ऑप्शन था, तो यहाँ पर आप देख सकते हो उसी के बारे में चर्चा करी गई है। मैंने यही वाला पिक्चर उठा के लगा दिया। चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले हम लोग बात करेंगे, देखो कल भी हमने इसके बारे में चर्चा करी थी, जो सुप्रीम कोर्ट है उसने यहाँ पे ये बोला है, जो ये सेडिशन का केस है, एक तरीके से जो ये सेडिशन लॉ है, ये आज के टाइम पर आप देख पाओगे कॉलोनियल रूल है, बहुत पहले ब्रिटिशर जो है इसका इस्तेमाल करते थे, और आज के टाइम पर आप लोग सेडिशन जो इंडिया के अंदर देख पाओगे काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है। और इंडिया को क्या ज़रूरत है सेडिशन को इस्तेमाल करने की, ऐसा यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का स्टेटमेंट था। देखो वही सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर बोला है कि देखो जो सेडिशन का प्रोविज़न है इसको वापस आपको रिकंसिडर करना पड़ेगा। जो भी यहाँ पर सेडिशन है आपको section 124 A in the Indian Penal Code के अंदर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आपको इसको वापस से रिकंसिडर करना चाहिए, क्योंकि आज के टाइम पर इसका लगातार मिसयूज़ होता हुआ नजर आएगा पुलिस के द्वारा, बहुत सारे लोगों को अरेस्ट कर लिया जाता है। इनफैक्ट यहाँ पे अगर हम बात करें जो कॉन्विक्शन रेट है वो बहुत कम है, सिर्फ गिरफ्तार कर लिया जाता है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें चीज़ें जैसे आगे आगे बढ़ती हैं तो वो व्यक्ति इसके अंदर में आप कह सकते हो कि मुजरिम साबित होता नहीं है, ऐसी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। तो कॉन्विक्शन रेट काफ़ी कम है। उसके बाद यहाँ पर आगे आगे से जो है ये सेडिशन लॉ के बारे में समझाया गया है। ये सेडिशन लॉ है, ये इस ये क्या है एग्जैक्टली, चलो इसके बारे में हम लोग जानते हैं। इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहता है। सेडिशन के रिगार्डिंग मैं एक आज कोशिश करूँगा एक पर्टिकुलर वीडियो, एक सेपरेट वीडियो छोटा सा रिकॉर्ड कर सकूँ, जिसमें मैं आप लोगों को और भी अच्छे से डिफाइन कर पाऊँगा सेडिशन लॉ को। ओके, नाउ ये सेडिशन लॉ जीएस पेपर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा बहुत सारे टॉपिक्स हैं, जैसे कि issues writing arising out of design, implementation, government policies, fundamental rights, तो यहाँ सबसे आप रिलेट कर सकते हो। नाउ सेडिशन लॉ का हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की अगर हम बात करें तो इसका जो इतिहास है वो है, इसको इनेक्ट किया गया था सेवनटीन सेंचुरी के अंदर, तो आपको ध्यान रखना है। और एक तरीके से इस लॉ को ओरिजिनली ड्राफ्ट किया गया 1837 में, किसके द्वारा, थॉमस मैकले के द्वारा इसको 1837 के अंदर ओरिजिनली लाया गया। देन उसके बाद सेक्शन 124 ए को इंसर्ट किया गया 1870 में। 1870 के अंदर सेक्शन 124 ए को डाला गया और उसके अंदर सेडिशन को डिफाइन किया गया था, ठीक है। ये सब एक अमेंडमेंट के माध्यम से किया गया और वो अमेंडमेंट इंट्रोड्यूस किया गया था सर जेम्स स्टीफन के द्वारा।
आज के टाइम पर अगर हम बात करें सेडिशन लॉ के बारे में तो सेडिशन बेसिकली एक क्राइम है, एक जुर्म है किसके अंदर, under the section 124 A of the Indian Penal Code, IPC के अंडर में यहाँ पर एक जुर्म आपको नजर आएगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि जो सेक्शन 124 है इंडियन पिनल कोड का, वो क्या बताता है सेडिशन के बारे में। सेडिशन एक ऑफेंस है, एक क्राइम है जो कि यहाँ पे कमिट किया जाता है किसी भी व्यक्ति के द्वारा, लेकिन कोई भी व्यक्ति कैसे इसको कमिट कर सकता है सरकार के खिलाफ कुछ भी वो लिख कर, बोल कर, आप कह सकते हो कि अपनी विजिबल रिप्रेजेंटेशन देकर, अपने वर्ड्स का इस्तेमाल कर कर, तो अगर इस प्रकार से गवर्नमेंट के खिलाफ अपना डिसअफेक्शन दिखाता है तो उसके ऊपर यहाँ पर ये सेडिशन चार्जेस लगाए जा सकते हैं, ऐसा यहाँ पे आप लोग देख पाओगे। नाउ सेडिशन के अंडर में पनिशमेंट भी है, मतलब कोई अगर ऐसा काम करता है तो उस व्यक्ति को जेल में डाल दिया जा सकता है, साथ ही साथ उसको ये नॉन बेलेबल ऑफेंस है, मतलब बेल भी नहीं मिल सकती है इसके अंदर, ऐसी चीज़ें देखने को मिलती हैं। साथ ही साथ जो ये पनिशमेंट है अंडर द सेक्शन 124 ए, इसके लिए जो पनिशमेंट मिलता है इसको आप कह सकते हो तीन साल की जेल हो सकती है, तीन साल से बढ़ाकर इसको ज़िंदगी भर तक, मतलब कि उम्र कैद है वो भी यहाँ पर किया जा सकता है। साथ ही साथ जो फाइन वगैरह है वो भी यहाँ पर इसके अंदर ऐड किया जा सकता है। ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी। एक पर्सन है, अगर किसी को यहाँ पर सेडिशन के अंदर चार्ज कर दिया जाता है तो उसकी जो भी गवर्नमेंट जॉब है वो छिन जाएगी। साथ साथ जो कंट्री के अंदर अगर वो रहेगा तो उसको बिना पासपोर्ट के रहना पड़ेगा, कहीं वो आ जा नहीं सकता। और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कोर्ट के चक्कर बार बार लगाने पड़ेंगे जब जब कोर्ट बुलाएगा, ऐसी दिक्कतें फेस करने को मिल जाती हैं। ओके, नाउ उसके बाद आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे ऑथर के द्वारा कहना यह है इंडिया को एक नए हेल्थ केयर सिस्टम की ज़रूरत है, क्योंकि अपना हेल्थ मिनिस्टर तो बदल चुके हैं, ठीक है, हेल्थ मिनिस्टर जो है बदल चुके हैं, तो अब यहाँ पे नए हेल्थ मिनिस्टर आ रहे हैं तो उनको जो है नई नई चीज़ों के ऊपर ध्यान देना भी पड़ेगा और जो है पेंडेमिक से लेसन सीखने पड़ेंगे और उसके बाद यहाँ पर नई चीज़ों के ऊपर फोकस करना पड़ेगा। हेल्थ सिस्टम को हमें थोड़ा सा रोबस्ट करना पड़ेगा। इंडिया के पास अब नए यूनियन हेल्थ मिनिस्टर है, ज़रा नाम बताओ नीचे कमेंट सेक्शन में क्या नाम है उनका, ठीक है। अब यहाँ पे हेल्थ मिनिस्टर आ चुके हैं, तो क्या है कि जो ये हेल्थ मिनिस्टर है इनको ज़रूरत है ये पिछले अपने जो प्रीवियस एक्सपीरियंस है उनसे ये कुछ सीख सकते हैं, ठीक है। ऑब्वियसली बात यहाँ पे सीखना पड़ेगा पड़ेगा। और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो बोला यह भी जा रहा है कि आज के टाइम पर इनको एक बेटर परफॉर्म करना पड़ेगा और कोविड नाइन्टीन पैंडमिक के रिगार्डिंग जो पहले वाले लेसन है वहाँ से सीख कर कुछ आने वाले टाइम पर नई नई चीज़ें इंप्लीमेंट करनी पड़ेंगी। हेल्थ सिस्टम को थोड़ा सा रोबस्ट बनाना पड़ेगा ताकि कोविड से हम लोग लड़ सकें। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हो दो स्टेट्स को कंपेयर किया गया है। दो स्टेट कौन कौन सा है, यहाँ पर महाराष्ट्र और केरला को कंपेयर किया गया है। बोला जा रहा है केरला ने काफ़ी अच्छी तरीके से चीज़ों को सिंप्लीफाई किया है, बहुत अच्छी तरीके से चीज़ों को इस आप कह सकते हो कि इन्होंने लड़ा है कोविड से। एक बार मैंने आर्टिकल भी डिस्कस किया था, एक एडिटोरियल आया था केरला के रिगार्डिंग, मैंने आपको नोट्स भी दिए थे कि केरला ने काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क किया है। नाउ यहाँ पे अगर हम लोग बात करें कि जो हेल्थ सिस्टम है इसके रिगार्डिंग एक एविडेंस आप देख सकते हो, दो स्टेट्स का यहाँ पे कंपेयर किया गया। आज के टाइम पर महाराष्ट्र और केरला के अंदर एक टाइम पर जो केसेस थे वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिले थे, ठीक है। और इनकी जो per capita gross domestic state domestic product है, इनके अकॉर्डिंग अगर हम लोग बात करें जो इनकी इकोनॉमिक सिचुएशन है वो काफ़ी हद तक सिमिलर ही है, मतलब दोनों के पास काफ़ी कुछ है, दोनों का जो पैसा वगैरह वो सिमिलर है। अब देखते हैं दोनों ने किस तरीके से इंप्लीमेंट किया है।
जो इनका Covid nineteen case fatality rate है उसके बीच में एक बहुत बड़ा गैप देखने को मिलेगा। केरला के अंदर 0.48% का ये फैसिलिटी रेट फैटेलिटी रेट देखने को मिल पाएगा, मतलब यहाँ पर जो लोग मरे हैं वो 0.48%। वहीं पर अगर हम बात करें महाराष्ट्र की तो महाराष्ट्र में 2.04% यहाँ पे डेथ हुई है। तो आप समझ सकते हो महाराष्ट्र में काफ़ी ज़्यादा डेथ हुई है। अब यहाँ पर मुद्दा ये उठता है कि ये इम्प्लीमेंटेशन किस तरीके से चीज़ों को इम्प्लीमेंट किया गया है, तो केरला यहाँ पर आगे निकल जाता है ऐसा बोला गया। उसके बाद जो मेजर रीज़न है वो आपको ये भी देखने को मिलेगा एक ह्यूज डिफरेंस दोनों के पब्लिक हेल्थ सिस्टम के इफेक्टिवनेस में। केरला का जो पब्लिक हेल्थ सिस्टम है वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है as compare to the Maharashtra, ठीक है। केरला की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप लोग देख पाओगे बहुत सारे गवर्नमेंट डॉक्टर्स प्लस और भी बहुत सारी फैसिलिटीज़ आपको देखने को मिल जाएंगी। और गवर्नमेंट डॉक्टर का जो प्रोपोर्शन है वो काफ़ी ज़्यादा हाई है, हॉस्पिटल में बेड्स अवेलेबल हैं। वहीं पर बात करें महाराष्ट्र की तो उन्होंने जो फंड है वो अपने पब्लिक हेल्थ के ऊपर नहीं लगाया है, ज़्यादा उसके ऊपर नहीं खर्च किया है, ठीक है। और दूसरी तरफ केरला ने अपने हेल्थ सिस्टम के ऊपर ज़्यादा खर्च किया है। तो यहाँ पे हम लोग केरला से कुछ ना कुछ सीख सकते हैं। इन कॉन्ट्रास्ट अगर हम लोग बात करें एक robust government health care service जो है केरला के अंदर, ये आपको देखने को मिल जाएगी। और इसकी वजह से जो ये हेल्थ केयर सर्विस एक मजबूत सी हेल्थ केयर सर्विस दी है जो कि सरकार के द्वारा दी जा रही है, उसकी वजह से यहाँ पर चीज़ें और ज़्यादा अच्छे से इंप्लीमेंट हुई हैं। इन्होंने केस को समय समय पर जगह जगह पर डिटेक्शन किया है, ठीक है। कोविड पेशेंट्स को ट्रीटमेंट कर देने की पूरी तरह से कोशिश करी है, ठीक है। फैटेलिटी को कम से कम करने की पूरी कोशिश रही है केरला के अंदर। वहीं पे बात करें तो दूसरे जो स्टेट्स आपको देखने को मिलेंगे वहाँ पर इतनी अच्छी तरीके से चीज़ों को इंप्लीमेंट नहीं किया है, क्योंकि वहाँ की गवर्नमेंट ने भी अच्छा काम किया है। जो पब्लिक हेल्थ सिस्टम है वहाँ का अच्छा आपको देखने को मिलेगा, काफ़ी अच्छी तरीके से उन्होंने पैसा वगैरह भी खर्च किया है, उसके बारे में बात करी गई है। देन उसके बाद यहाँ पे बोला गया है आपको पब्लिक हेल्थ के ऊपर फोकस करना पड़ेगा, ठीक है। अगर हम प्रायोरिटीज़ में अगर हम रखें तो लगभग बीस हज़ार करोड़ रुपए और नियर अबाउट जो एलोकेशन है सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट पर आप लगा रहे हो, लेकिन सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट को थोड़ा सा अलग हटाकर अगर यहाँ पे आप देख सकते हो उतना पैसा आप लोग ऑक्सीजन प्लांट्स को इंस्टॉल करने में, उनको सेटअप करने में लगा सकते हो, जो हॉस्पिटल्स है वहाँ पे बेड प्रोवाइड करवा सकते हो। ऑक्सीजन क्राइसिस कहीं मतलब काफ़ी हद तक कम हो सकती है, लाखों लोगों की जान बचाई जा सकती है इस कोविड से अगर इतना पैसा हम लोग यहाँ पर हेल्थ सेक्टर के ऊपर खर्च कर देते हैं तो, ऐसा यहाँ पे बोला गया। तो आपको जो है चीज़ें प्रायोरिटी बेसिस पर रखनी पड़ेंगी। बहुत सारी चीज़ें आप लोगों ने इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रायोरिटी पर रख रखा है, तो उसको हटाकर आप लोगों को करना यह है कि अपने हेल्थ सिस्टम को कहीं ना कहीं प्रायोरिटी के ऊपर रखना पड़ेगा और जो ये गैप है इसको कहीं ना कहीं फिल करना पड़ेगा। ये गैप काफ़ी लंबा चौड़ा है और इसकी वजह से बहुत सारे स्टेट्स के अंदर ये क्राइसिस आपको देखने को मिल जाएंगे। ओके, तो ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन हुई। देन उसके बाद यहाँ पे सेंटर का भी बहुत बड़ा रोल है, सेंटर स्टेट को मिलकर काम करना पड़ेगा। वही सिंपल सी बात जो कि हम लोग काफ़ी लंबे समय से इसके बारे में चर्चा करते हुए आ रहे हैं। ये आर्टिकल में डिस्कस करता नहीं, बट यहाँ पर क्या है कि छोटी मोटी इन्फॉर्मेशन है जो कि आपको ध्यान रख सकते हो और उसी वजह से मैं यहाँ पर इसके बारे में बता भी रहा हूँ, क्योंकि और कोई इतना अच्छा आर्टिकल आया भी नहीं है, तो उसके रिगार्डिंग यहाँ पर हम लोग को इसको डिस्कस करना ही पड़ रहा है। उसके बाद यहाँ पे अगर हम लोग बात बात करें तो प्राइवेट सेक्टर रेगुलेशन के बारे में चर्चा करी गई है। देखो आपको प्रायोरिटी रखनी पड़ेगी जो है कोविड नाइन्टीन पैंडमिक को लेकर। यहाँ पर आपको जो प्राइवेट सेक्टर है उनको रेगुलेट करना है, मतलब जितने भी प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं, प्राइवेट सेक्टर है, जितने भी हैं उनको अभी के लिए रेगुलेट कर लो और इनको बढ़ावा मत दो। इनको जो ये प्राइवेट सेक्टर है, फर्दर प्राइवेट सेक्टर को इंक्रीज मत करो, आपको सिर्फ इतने ही हैं उनको रेगुलेट करो, लेकिन गवर्नमेंट को साथ में लेकर आओ। गवर्नमेंट और प्राइवेट के साथ मिलकर काम करना पड़ेगा, अदरवाइज यहाँ पे जो प्राइवेट सेक्टर है उसके अंदर पैसा इतना खा रहा है इंसान की पूछो मत। हॉस्पिटल के अंदर बहुत बहुत पैसा लग रहा है, लग जा रहा है। लगभग यहाँ पर एक केस हुआ था कोविड नाइन्टीन का जहाँ पर एक व्यक्ति का एक हफ्ते का एक लाख से तीन लाख रुपए तक खर्च हुआ था प्राइवेट हॉस्पिटल्स के अंदर। तो आपको प्राइवेट हॉस्पिटल्स को और फर्दर इंक्रीज नहीं करना है, आप जितने भी हैं उनको आप रेगुलेट करो अच्छे से, प्लस सरकार को इसी फील्ड में उतारो, जो दोनों सेक्टर्स है ये दोनों मिलकर काम करें, सरकार काफ़ी हद तक फंड प्रोवाइड करवाए। तो ऐसी चीज़ें यहाँ पर कहीं ना कहीं हम लोग इन चीज़ों को इस्तेमाल करके, जैसे केरला ने किया है, हम लोग यहाँ पर कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक लॉजिकल कोरली यही बोली गई है कि पहला दो लेसन आपको यही करना है, जो हेल्थ सर्विस है should not be further privatise, आपको जो भी हेल्थ सर्विस है वो आगे प्राइवेटाइज नहीं करनी चाहिए, ठीक है। पहली चीज़ तो आपको यही ध्यान रखनी होगी। और बाकी जो सेक्टर हैं जैसे कि जितने भी हैं उनको आप रेगुलेट करो, और बाकी जो आपका गवर्नमेंट सेक्टर है उसको आप इसके अंदर उतारो, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। फिर उसके बाद वही कोविड को लेकर चर्चा है कि यार वही देखो अभी हमने जो डिस्कस करी है ना वही चीज़ें बार बार रिपीटेडली आपको देखने को मिलेंगी। तो इतनी इन्फॉर्मेशन हमने पढ़ी है वो काफ़ी है, ठीक है। अब यहाँ पर इसके रिगार्डिंग आप लोग कुछ भी आता है तो आप लिख सकते हो। और ऑलरेडी मैं केरला के रिगार्डिंग केरला ने किस तरीके से चीज़ों को टैकल किया है और किस तरीके से चीज़ों को इंप्लीमेंट किया है उसके ऊपर मैंने नोट्स वगैरह ऑलरेडी प्रोवाइड करवा ही रखे हैं। ओके, देन उसके बाद आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे चर्चा हो रही है अगेन कोविड के बारे में कि जो कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर है वो आप देख पाओगे आज के टाइम पर जो कोविड है वो दोबारा से बढ़ता हुआ नजर आएगा, जैसा हमने अभी पेज नंबर वन पर भी डिस्कस किया है। और सबसे बड़ा जो रोल है इसके अंदर वो है आप डेल्टा वेरिएंट का। डेल्टा वेरिएंट काफ़ी खतरनाक है। डेल्टा के अलावा, डेल्टा की वजह से इंडिया के अंदर केसेस बढ़ रहे हैं, उसके अलावा और भी बहुत सारी कंट्रीज़ हैं जहाँ पर आपको केसेस वापस से बढ़ते हुए नजर आएंगे, ठीक है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि थर्ड वेव आने के पूरे पूरे चांसेस हैं, ऐसी दिक्कत हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं। ऐसी चीज़ें यहाँ पर बोली जा रही हैं जो कि आपको अपने एग्जाम के लिए ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिलेगा। देखो मैं यहाँ पर क्या बताता हूँ हमेशा, जो भी इशू है उसके पीछे भागो, न्यूज़ है उसके पीछे मत भागो। अब ये न्यूज़ है कल बदल जाएगी, इसका जो डेटा है वो कल चेंज हो जाएगा, तो आप क्या करोगे, ठीक है। आप जो इशू है उसके पीछे आपको भागना चाहिए, जैसे कि हम लोगों ने अभी डिस्कस किया ये वाला आर्टिकल। तो आप लोग हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में कुछ भी आंसर राइटिंग लिखनी है तो लिख लो। अब यहाँ पे आपको लिखना है हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के आ, हम लोग किस तरीके से जो है पहले इसका इंट्रो लिख लो, ठीक है, किस तरीके से हम लोग इसके अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ठीक है, क्या क्या सोल्यूशन हो सकता है इसको थोड़ा सा और बढ़ाने के लिए, और क्या क्या कंसर्न है इसके रिगार्डिंग, तो ये आप तैयार करके रख लो, आज ही तैयार कर रख लो, लंबे समय तक काम आएगा, क्योंकि हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर रिगार्डिंग जो एडिटोरियल है ये आपको लंबे समय तक देखने को मिलेगा। साल डेढ़ साल दो साल आपका पेपर निकल भी जाएगा, उसके बाद भी एडिटोरियल्स आते ही रहेंगे हेल्थ केयर के ऊपर, ठीक है। तो क्या करना है आपको एक पर्टिकुलर आंसर अपना सेट करके रखना है पहले से ही, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे सिर्फ ढाई सौ वर्ड ही लिखने हैं। यहाँ पे क्या है, इसके ऊपर एडिटोरियल आपको रोजाना देखने को मिलेगा, हर हफ्ते आपको दो एडिटोरियल देखने को मिल जाएंगे हर एक टॉपिक के ऊपर। तो कितने वर्ड यहाँ पे इकट्ठा करके रख लोगे, ढाई सौ वर्ड भी तो आपको पहले से तैयार कर रखना पड़ेगा। हमेशा इशू के पीछे भागो। एग्जाम्पल बताता हूँ, यह सबसे बड़े एग्जाम्पल है इसका। अभी आपको मालूम है उत्तर प्रदेश के अंदर टू चाइल्ड पॉलिसी लाई गई है। अब टू चाइल्ड पॉलिसी के रिगार्डिंग आपको क्या करना है, जो टू चाइल्ड पॉलिसी उसके बारे में जान लो, इंट्रो लिख लिया, ठीक है। इस चाइल्ड पॉलिसी के प्रोज क्या हैं, इस चाइल्ड पॉलिसी के कॉन्स क्या हैं, ये लिख लिए। देन उसके बाद इसका वे फॉरवर्ड क्या है, इसी को आप इसी में आपने इसी स्ट्रक्चर में जो है ढाई सौ वर्ड में आपको ये पूरा का पूरा अपना सेट करना है, पूरा का पूरा काम खत्म। अब यहाँ पे क्या है, अब नए नए सुझाव आते रहेंगे, नए नए एडिटोरियल्स आते रहेंगे। आपका जब तक प्रीलिम्स होगा, जब तक मेंस होगा, तो उसके रिगार्डिंग भी जो है ये एडिटोरियल्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो उसके रिगार्डिंग आपको पहले से अपना एक आंसर सेट करके रखना होगा। इसी वजह से बोल रहा हूँ आप इशू के पीछे भागो, ठीक है। जो ये करंट न्यूज़ चल रही है उसके पीछे मत भागो। मैं बहुत सारे लोगों को देखता हूँ कि वो लोग बताते हैं एडिटोरियल को आपने ये वाली चीज़ स्किप कर दी, वाली चीज़ स्किप कर दी, कुछ केसेस आ गए वो स्किप कर दिए, तो वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं रह जाता है। आपको और इशू के पीछे भागना है। और इशू के रिगार्डिंग आप लोगों ने देखा होगा पहले जितने भी एडिटोरियल्स आए हर एक इशू के रिगार्डिंग मैंने नोट्स प्रोवाइड किए हैं। जैसे कि जो ये उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश टू चाइल्ड पॉलिसी है, इसके रिगार्डिंग नोट्स नहीं प्रोवाइड करवाए थे, आज हैं इसके रिगार्डिंग। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का बहुत सारा आर्टिकल देखने को मिले थे लगातार, और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लगातार न्यूज़ में देखने को मिलता है, हर महीने एक आर्टिकल आ ही जाता है, ठीक है। उसके रिगार्डिंग मैंने आपको नोट्स ऑलरेडी सेट करके दे दिए हैं, क्या है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, क्या इसके प्रोज हैं, क्या इसके कॉन्स हैं, ठीक है, वे फॉरवर्ड क्या है। देन उसके बाद किस तरीके से हम लोग इसका अच्छा सा इस्तेमाल कर सकते हैं। देन उसके बाद आपको मालूम होगा नक्सलिज्म का काफ़ी ज़्यादा टॉपिक उठा था, तो नक्सलिज्म हमेशा न्यूज़ में रहता ही रहता है, ठीक है, कहीं ना कहीं देखने को मिल जाता है। तो उसके रिगार्डिंग आपको पूरा का पूरा सेट करके रखना है मामला। तो ये कुछ चुनिंदा टॉपिक्स होते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में कवरेज मिल जाता है इनको, तो आपको पहले से एक पर्टिकुलर आंसर सेट करने को सेट करके रखना ही होगा, क्योंकि आपको यहाँ पर डेली बेसिस पर आप छोटी छोटी चीज़ें पढ़कर अपने दिमाग में अपडेट कर सकते हो, ठीक है। पढ़कर आप लोग सिर्फ और सिर्फ उसको आइडिया रखो, ठीक है। छोटी छोटी चीज़ें जहाँ पर मतलब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऐड करने के लिए वहाँ पे आप वो पॉइंट ऐड कर सकते हो, अदरवाइज आपको चीज़ें पहले से मेंटेन करके रखनी पड़ेंगी। आपको पहले वहाँ पे सोचने का टाइम भी नहीं मिलेगा कि हाँ यार मैंने ये एडिटोरियल पढ़ा था, ये चीज़ पढ़ी थी। वहाँ पे जब क्वेश्चन देखा है तो आपको इतना कम समय आपको सोचने तक का टाइम नहीं मिलेगा। लेक्चर दो तीन मिनट ज़्यादा लंबे हो गए हैं, <laughs> कोई बात नहीं। अब यहाँ पे देखो चर्चा हो रही है, आज का लास्ट एडिटोरियल है, यह है उत्तर प्रदेश की टू चाइल्ड पॉलिसी के बारे में, ठीक है। ये आर्टिकल आपका GS paper one, GS paper two के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। उत्तर प्रदेश की न्यू पॉपुलेशन पॉलिसी के बारे में आपको मालूम होगा। उत्तर प्रदेश ने कोशिश ये करी है कि पॉपुलेशन को कंट्रोल किया जा सके, ठीक है। यहाँ पे कुछ इस प्रकार का इंट्रोडक्शन, जो मैटरनल मैटरनल मोर्टेलिटी रेट है उसको कम किया जा सके, जो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट है उसको कम किया जा सके, और यहाँ पर जो न्यूट्रिशन स्टेटस है इसको बढ़ाया जा सके। तो इस कुछ इन चीज़ों के ऊपर यहाँ पर उत्तर प्रदेश वर्क करने की कोशिश कर रहा है, और इसी वजह से यहाँ पे ड्राफ्ट लाया गया है। ड्राफ्ट अभी आने वाले टाइम पर जो है इसको पास किया जाएगा, देन उसके बाद ये एक्ट बनेगा। अब यहाँ पे इसके अंदर ये जो ड्राफ्ट है इसके अंदर आपको इंसेंटिव्स भी देखने को मिलेंगे, प्लस डिस इंटेंस डिस इंसेंटिव्स भी देखने को मिलेंगे। मतलब कि आपको यहाँ पर पेनल्टी भी भरने को मिल सकती है और प्लस रिवॉर्ड भी मिलेगा। जो लोग यहाँ पर इस टू चाइल्ड पॉलिसी को अडॉप्ट करेंगे, अच्छे से चलेंगे, उनको फ़ायदा है। जो इसको अडॉप्ट नहीं करेगा अच्छे से तो उनको यहाँ पर काफ़ी हद तक नुकसान देखने को मिलेगा। नुकसान इन द फॉर्म जैसे कि उनको प्रमोशन वगैरह नहीं मिलेगा, जॉब्स के अंदर सब्सिडी नहीं मिलेगी, और भी बहुत सारे वेलफेयर स्कीम्स है उनके रिगार्डिंग उनको सारी चीज़ें प्रोवाइड नहीं करवाई जाएंगी। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। नाउ वर्ल्ड पॉपुलेशन को लेकर चर्चा करी गई है, थोड़ा सा यहाँ पे पॉपुलेशन को कंपेयर किया है। दुनिया भर की पॉपुलेशन देखें तो आज के टाइम पर 7.7 बिलियन की पॉपुलेशन है दुनिया भर में।
यहाँ पर एक्सपेक्टेड है ये आने वाले टाइम पे 2030 के अंदर ग्रो होती हुई नजर आएगी, 8.5 बिलियन होगी। देन उसके बाद 2050 में 9.7 बिलियन और 2100 के अंदर 10.9 बिलियन तक यहाँ पे पॉपुलेशन हो सकती है। और इसकी वजह से बहुत सारे एरियाज अफेक्ट होंगे और बहुत सारे एरियाज जैसे कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट का एरिया पूरी तरह से अफेक्ट होगा। जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ेगी जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है लोगों का वो लो हो जाएगा। Economic development, employment, income distribution, poverty, social protection, ये कहीं ना कहीं बुरी तरह से अफेक्ट होगा। तो ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। साथ ही साथ ये अफेक्ट करेगा, आप कह सकते हो जो भी universal access to health care है, लोगों को हेल्थ केयर अच्छे से नहीं मिल पाएगा, एजुकेशन नहीं मिल पाएगी, हाउसिंग नहीं होगा, सैनिटेशन नहीं होगा, वाटर, फूड, एनर्जी, ये सारी चीज़ें अच्छे से प्रोवाइड नहीं करवा पाएंगे सभी लोगों को। जैसे जैसे पॉपुलेशन इंक्रीज होगी तो ये कहीं ना कहीं दिक्कत वाली देखने को चीज़ें मिल जाती हैं। उसके बाद यहाँ पे इंडिया की अगर हम बात करें इंडिया की पॉपुलेशन रिलेटेड इशूज़ को, तो कुछ इस प्रकार की थोड़ी सी आप एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन पुट डाउन कर सकते हो। इंडिया की जो पॉपुलेशन है अगर हम लोग बात करें तो आप देख सकते हो दुनिया भर का जो टू परसेंट इंडिया का जो लगभग टू परसेंट जो दुनिया भर का लैंडमास है ये आप देख पाओगे, और सोलह परसेंट की ग्लोबल पॉपुलेशन यहाँ पर देखने को मिलेगा। इंडिया इतना कंट्रीब्यूट करता है। और उसके बाद यहाँ पर रिपोर्ट ये किया जाता है कि इंडिया जो है जल्दी चाइना को पॉपुलेशन को सरपास कर देगा, इसको ओवरटेक कर देगा और उसके बाद दुनिया में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन वाली कंट्री इंडिया बन जाएगा। ऐसा यहाँ पे बहुत सारी रिपोर्ट्स बताती हैं, जैसे कि मैं आपको पहले भी काफ़ी बार बता चुका हूँ। और उसके बाद यहाँ पे फास्ट ग्रोथ के बारे में चर्चा हो रही है। इंडिया का जो टोटल फर्टिलिटी रेट है वो आज के टाइम पर डिक्लाइन होता हुआ नजर आएगा, ठीक है, होना भी चाहिए। अब यहाँ पर बहुत सारे स्टेट्स के अंदर यहाँ पे जो टोटल फर्टिलिटी रेट है इसको डिक्लाइन करने की ही बात की भी गई है, यानी कि जो एक विमेन है वो कितने बच्चों को जन्म दे रही है, ये चीज़ के अंदर डिक्लाइन होना ही चाहिए, ठीक है। ऐसी चीज़ यहाँ पर इससे पॉपुलेशन थोड़ी सी कंट्रोल होगी, ऐसा आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद एजुकेशन और पॉपुलेशन ग्रोथ के बारे में यहाँ पर बताया गया है। देखो एजुकेशन और पॉपुलेशन ग्रोथ का क्या रिलेशन है। पॉवर्टी और इलिटरेसी यहाँ पे आप देख पाओगे इसकी वजह से भी पॉपुलेशन बढ़ती है, यानी कि गरीबी और आप कह सकते हो कि जो लोग पढ़े लिखे नहीं हैं वो ज़्यादा बच्चे कर लेते हैं, ठीक है, ऐसा यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है। और उनका एक ही यहाँ पर गोल है, वो ये मानते हैं बच्चे को एसेट की तरह देखते हैं कि आने वाले टाइम पे जब उनका बुढ़ापा आएगा तो फिर वही बच्चे मदद करने वाले हैं, ज़्यादा बच्चे होंगे ज़्यादा पैसा कमाया जाएगा, ऐसा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जिनके पास एजुकेशन कम है, जो कि इलिटरेट पीपल हैं। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। ओके, तो उसके बाद यहाँ पे आप कह सकते हो लैक ऑफ एजुकेशन की वजह से भी पॉपुलेशन कहीं ना कहीं बढ़ती हुई नजर आएगी, क्योंकि जो विमेन है, विमेन को इतनी नॉलेज होती नहीं है, तो वो यहाँ पर उनको नहीं पता है कि किस तरीके से यहाँ पे नॉलेज नहीं है कॉन्ट्रसेप्टिव्स वगैरह के बारे में, ठीक है, किस तरीके से बर्थ को कंट्रोल किया जा सकता है, तो उसकी वजह से भी पॉपुलेशन इंक्रीज होती हुई नजर आएगी। अनएम्प्लॉयमेंट की बात करें, बेरोजगारी की वजह से भी यहाँ पर एक बहुत बड़ी दिक्कत है। अब पॉपुलेशन जैसे जैसे बढ़ेगी उसकी वजह से बेरोजगारी भी काफ़ी हद तक बढ़ती हुई नजर आएगी। हाई यूथ अनएम्प्लॉयमेंट इंडिया के अंदर आज के टाइम पर आप देख पाओगे जो डेमोग्राफिक डिविडेंड है वो डेमोग्राफिक डिजास्टर के अंदर बदल रहा है। क्वेश्चन ये है डेमोग्राफिक डिविडेंड क्या होता है? डेमोग्राफिक डिविडेंड का मतलब यह है आज के टाइम पर आपको कंट्री के अंदर यूथ देखने को मिलेंगे, सारे जवान लोग हैं इंडिया के अंदर, और जो है अगर आप लोग इनको क्वालिटी एजुकेशन दोगे, स्किल ट्रेनिंग दोगे, तो डेफिनेटली यहाँ पर ये एक काफ़ी अच्छी तरीके से आप कह सकते हो इकोनॉमी के अंदर कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पे अगर क्या है इनको स्किल्स वगैरह क्वालिटी एजुकेशन नहीं मिलेगी तो यहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट भी काफ़ी हद तक जनरेट होता हुआ नजर आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इनको नौकरी वगैरह नहीं मिलेगी और उसकी वजह से भी आप कह सकते हो कि नौकरी वैसे भी यहाँ पे पॉपुलेशन जैसे जैसे बढ़ती रहेगी, नौकरी भी कम, यहाँ नौकरी के अंदर कमियाँ देखने को मिल जाती हैं, तो ये भी एक काफ़ी बड़ी दिक्कत देखने को मिल जाती है। उसके बाद अब वे फॉरवर्ड के बारे में बात करें तो फैमिली प्लानिंग, यहाँ पे देखो वे फॉरवर्ड अपना लिख सकते हो कि आपने कंक्लूजन है। फैमिली प्लानिंग एक इफेक्टिव टूल है, आप उसको अच्छे तरीके से अपनी जो पॉपुलेशन है उसको स्टेबलाइज करके चलो, ठीक है। जैसे कि अभी यहाँ पर क्या है, फादर मदर है, एक जो इक्वल जो रिपोर्ट्स बताती हैं, एक एग्जैक्ट और अच्छी फैमिली क्या है, जो फादर मदर हैं, एक गर्ल है, एक बॉय है, ठीक है। इस तरीके यहाँ पर बहुत सारी रिपोर्ट्स पब्लिश होती हैं, बहुत सारी रिपोर्ट्स टीएफआर के अंदर, टीआरटी के अंदर पब्लिश हुई थी, जो कि मैंने रिपोर्ट्स काफ़ी पढ़ी हैं, तो उसके अंदर ये सारी चीज़ें बताई जाती हैं। देन उसके बाद यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो और भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर इंप्लीमेंट करी जा सकती हैं। गवर्नमेंट को क्या करना है, सेक्सुअल एजुकेशन प्रोवाइड करवाना है, ठीक है। किस तरीके से यहाँ पे कॉन्ट्रासेप्टिव्स वगैरह का इस्तेमाल किया जा सकता है, उसको एंकरेज करना है, ठीक है, उसको थोड़ा सा बढ़ावा देना है, तो सेक्सुअल एजुकेशन प्रोवाइड करवाए जाएंगे। तो इन सब चीज़ों की वजह से भी यहाँ पे आपको जो पॉपुलेशन है वो कंट्रोल होती हुई नजर आएगी। देन उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ज़रूरत यह है कि आप लोग को वेल रिसर्च प्लानिंग होनी चाहिए, ठीक है, किस तरीके से आपको पॉपुलेशन ग्रोथ को देखना है, ठीक है, किस तरीके से मैक्सिमम इकोनॉमिक बेनिफिट लेना है सभी को, ठीक है। तो यहाँ पे एक वेल रिसर्च फैमिली प्लानिंग होना चाहिए और उसको इंप्लीमेंट करने की कोशिश पूरी तरह से सरकार भी कर सकती है। देन उसके बाद आप लोग को यहाँ पे अगर बेटर फ्यूचर करना है, एक हेल्दी प्लानट रखना है, ठीक है, तो यहाँ पे आप कह सकते हो बेटर फ्यूचर के लिए आपको जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स है उनको एक तरीके से सबको फॉलो करना होगा और डेवलपमेंट गोल्स को अचीव करना होगा। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में आपको सत्रह गोल्स देखने को मिलेंगे, जिनमें से कुछ गोल दिए हैं जैसे कि पॉवर्टी, गरीबी, जेंडर इक्वालिटी, इकोनॉमिक ग्रोथ, ठीक है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। सभी सत्रह गोल में से ये दो तीन चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो पॉवर्टी, इकोनॉमिक ग्रोथ वगैरह के ऊपर हम लोग ज़्यादा फोकस कर सकते हैं, कैसे पॉपुलेशन को थोड़ा सा कंट्रोल करके, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं। ओके, तो मैंने कुछ अलग से चीज़ें बताई हैं क्योंकि इस यूपी के जो टू चाइल्ड ड्राफ्ट पॉलिसी है इसके बारे में हम लोग ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ें डिस्कस कर चुके हैं, तो ये हमने कुछ अलग से डिस्कस किया है। ओके, नाउ इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त। आई होप आप लोगों को अच्छे से चीज़ें समझ में आ गई होंगी। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।